Hello and welcome back students, welcome back to Vision Academy. So देखिए, Provisional Merit List हमारी कल के दिन में आ चुकी है, ठीक है। कल के दिन 17 सितंबर था और कल के दिन में हमारा Provisional Merit List आ चुका है। तो Provisional Merit List के ऊपर काफ़ी सारे लोगों का काफ़ी सारी यहाँ पे बातें चल रही हैं, काफ़ी सारे रूमर्स चल रहे हैं कि admission मिलेगा नहीं मिलेगा, क्या टॉप कॉलेजेस में मिलेगा कि नहीं मिलेगा, CUET को प्रेफरेंस मिला है, कैसे क्या चीज़ें हो रही हैं। तो यहाँ पे काफ़ी सारे कन्फ्यूजन चालू है। तो उन सभी चीज़ों को एक बार हम अच्छी तरीके से एनालाइज करने वाले हैं और आपके सामने एक क्लियर पिक्चर रखते हैं ताकि आपके अंदर भी कोई कन्फ्यूजन ना रहे। तो सबसे पहली चीज़ है, शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहला जो एक क्वेरी आ रहा है कि what to do now after the Provisional Merit List is release. ये एक बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन है जो सब, सभी के सभी स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं कि सर अभी Provisional Merit List तो हमारी आ चुकी, अब करना क्या है। तो Provisional Merit List आने के बाद में आपको कुछ नहीं करना। अगर आपका फॉर्म वेरीफाइड है, ओके, अगर आपका फॉर्म वेरीफाइड है और आपका मतलब यहाँ पे Provisional Merit List में आपको एक मेरिट लिस्ट नंबर मिल चुका है, तो आपको कुछ करने की अभी ज़रूरत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ उन कैंडिडेट्स के लिए जिनका Provisional Merit List में नाम नहीं आया है या फिर उनके फॉर्म में कोई करेक्शन है, ठीक है। अब सबसे पहली चीज़, एक चीज़ मैं रिकमेंड करूँगा, सभी लोग प्लीज़ चेकआउट करें अपना Provisional Merit List नंबर, ठीक है। मेरिट लिस्ट का आप नंबर आप चेक करिए, आपके सारे डिटेल्स को वेरीफाई करिए कि वहाँ पे सब कुछ बराबर है कि नहीं है, ठीक है। तो Provisional Merit List में आपको पहली चीज़ तो है कि वेरीफाइड है तो कुछ करने की ज़रूरत तो वैसे है नहीं, यहाँ पे कोई फर्दर स्टेप्स अभी तक नहीं ओपन अप हुए हैं जब तक कि फाइनल स्टेप्स नहीं आ जाते। कॉलेज लिस्ट वगैरह के बारे में जो बात हो रही है ना कि कॉलेज लिस्ट कभी फिल करेंगे, वो सब फाइनल मेरिट लिस्ट आने के बाद में होगा। फिलहाल में आपको करना क्या है, Provisional Merit List जो आपकी आई हुई है उसको चेकआउट करिए अच्छी तरीके से कि कहीं उसमें कोई करेक्शन तो नहीं है, कहीं पे उसमें कहीं आपका नाम मिसप्रिंट नहीं हो गया हो या फिर आपका स्कोर मिसप्रिंट नहीं हो गया हो। तो कोई ऐसी चीज़ अगर कोई यहाँ पे गलत हुई है तो उसको नोटिफाई करने की हमको ज़रूरत है। तो इसीलिए ग्रीवेंस पीरियड जो है हमारा वो स्टार्ट हो चुका है, जिसका नोटिफिकेशन ऑलरेडी कल के दिन में भी हमने आपको दे दिया था और आज आपको मैसेज के थ्रू भी सेंड किया गया था कि 18 सितंबर से लेके 20 सितंबर के बीच में आपका ग्रीवेंस पीरियड चलने वाला है, जो कि आज से शुरू हो गया। मतलब कि आज का दिन मिला के एक दो दिन का और टाइम बचा हुआ है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो ग्रीवेंस पीरियड में करना क्या है, पहली चीज़ है कि जिनका किसी भी टाइप से कोई एरर हुआ है, जैसे कि मेरिट लिस्ट में आपका नाम आया हुआ है, मेरिट लिस्ट आपको नंबर मिला हुआ है, लेकिन उसमें कहीं ना कहीं आपका कोई मतलब नाम में कहीं पे कोई एरर हो चुका है या फिर स्कोर में कहीं एरर है या फिर कोई और चीज़ में कहीं पे मिस्टेक या एरर दिखाई आपको दे रहा है जो आप करेक्ट करना चाहते हैं, तो आपके पास में एक मतलब एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप जाके अपडेट कर सकते हैं, चेंजेस कर सकते हैं, जिसके ऊपर ऑलरेडी हमने कल के दिन में एक वीडियो बनाया था जिसका लिंक भी आपको समवेयर यहाँ पे फ्लैश करता हुआ, आई बटन में फ्लैश करता हुआ दिखाई दे जाएगा। तो वहाँ पे जाके आप अनलॉक कैसे करना, फॉर्म को चेंजेस कैसे कर सकते हैं, वो चीज़ें हमने बता दी, आप जाके एक बार चेंजेस कर सकते हैं। प्लस उन कैंडिडेट्स के लिए जिनका नाम नहीं आया था मेरिट लिस्ट में, जो कि नॉट एलिजिबल थे, उनके लिए एक बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, बहुत ही बड़ा अपॉर्चुनिटी है कि आप यहाँ पर रीसबमिट कर सकते हैं आपके रिजेक्टेड डॉक्यूमेंट्स को, ठीक है। आपके रिजेक्टेड डॉक्यूमेंट्स को आप रीसबमिट कर सकते हैं, ओके। करेक्ट फुल डॉक्यूमेंट्स जो आपके होंगे, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने क्या किया था, डिजिटल कॉपी अपलोड कर दिया था रिजल्ट का, या फिर किसी ने black and white copy scan को अपलोड किया था। तो मैंने एक चीज़ क्लियरली कही थी कि ओरिजिनल, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट का कलर स्कैन कॉपी ही आपको अपलोड करना है, ठीक है। तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट का कलर स्कैन कॉपी आपको अपलोड करना है। तो किसी का अगर रिजेक्ट हुआ है तो आपके पास में दो से तीन दिन का मौका आपको दिया जा रहा है कि आप उसको अपलोड कर दीजिए, आपका वो वेरीफाई हो जाएगा। अगर इन केस इसके बाद में आपका किसी भी रीजन, रीज़न की वजह से, किसी भी रीज़न की वजह से अगर आपका फॉर्म रिजेक्ट होता है, कोई भी डॉक्यूमेंट रिजेक्ट होता है, आप directly out of the CAP round चले जाएंगे, ठीक है। I am mentioning it very clearly कि अगर आपका डॉक्यूमेंट रिजेक्ट होता है इसके बाद में, ग्रीवेंस पीरियड के बाद में, तो आपको कोई भी अनदर अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी। You will be directly sent out of the CAP round, मतलब कि आप कैप राउंड में आप नहीं बैठ पाएंगे, आपको कॉलेज admission फिर डायरेक्टली ऑफलाइन ही लेना पड़ेगा, ठीक है। ऑफलाइन मतलब कि कॉलेजेस में विजिट करके उनके मैनेजमेंट कोटा या फिर किसी भी और कोटा के थ्रू, बट आप कैप राउंड के थ्रू admission नहीं ले पाएंगे। So it is very essential for you all to understand this one thing, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई है यहाँ पे। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। कुछ लोगों को ये भी डाउट आ रहा है कि सर क्या मैं अपना CUET मार्क्स को अपलोड करूं कि नहीं करूं, बिकॉज हमने अभी अगर देखें, हम यहाँ पे देखें तो जो ऑल इंडिया मेरिट लिस्ट आई है, तो ऑल इंडिया मेरिट लिस्ट में अगर हम देखें ध्यान से, तो जैसे एक बार मैं ओपन अप कर देता हूँ, तो ऑल इंडिया मेरिट लिस्ट जो हमारे पास में यहाँ पे आया हुआ है, इसमें अगर हम ध्यान से देखें तो सभी के सभी जो यहाँ पे कॉलेजेस हैं, ठीक है, सभी के सभी जो कॉलेज सॉरी कॉलेजेस ने स्टूडेंट कैंडिडेट्स हैं जो कि टॉप ऑर्डर में रखे गए, सभी को CUET का प्रेफरेंस दिया गया। यहाँ तक कि अगर हम आगे इसमें बढ़ें, जो लास्ट CUET का मार्क्स हमको स्कोर देखने के लिए मिल रहा है, uh, somewhere that is that comes around 800, तो एक मिनट में थोड़ा वहाँ पे आ जाता हूँ। Yes, uh, yes it is over here. तो अगर हम यहाँ पे ध्यान से देखें तो देखिए, अगर हम यहाँ पे देखें तो CUET, ओके, ये रहा CUET का स्कोर, तो CUET का स्कोर ये रहा, और इसके बाद में अगर हम देखें तो ये रहा हमारा CET का स्कोर। तो अगर हम ध्यान से इसमें एक चीज़ को समझें तो यहाँ पे तो एक चीज़ यहाँ पे दिखाई देती है कि CET में अगर किसी को एक मार्क्स भी मिला है, एक मार्क्स भी सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल डिजिट में मार्क्स मिला है, then also that is considered, then also that is getting considered as a greater score as compare to hundred percentile in the hundred percentile in the CET score. Okay, ये यहाँ पे एक चीज़ जो हमको देखने को मिली है वो यही है कि अगर किसी को ओके, अगर किसी को 100 परसेंटाइल भी मिला है, 100 percentile in the in the CET marks, तो उसको भी एक लोअर प्रेफरेंस दिया गया as compare to the lowest CUET marks. Okay, तो ये चीज़ हमको यहाँ पे देखने के लिए मिल रही है। तो इसीलिए मैं सभी कैंडिडेट से एक चीज़ कहना चाहूँगा कि अगर आप आउट ऑफ महाराष्ट्र कैंडिडेट हैं, आउट ऑफ महाराष्ट्र OMS candidate हैं, तो प्लीज़ आप आपका CUET score के मार्क्स को डेफिनेटली इसके अंदर अपलोड करिए, मेंशन करिए, because you will get in preference to that. Okay, next thing, अगर आप महाराष्ट्र कैंडिडेट हैं, अगर आप महाराष्ट्र कैंडिडेट हैं तो आपको CUET marks एंटर करने की ज़रूरत नहीं, बिकॉज उसका कोई भी प्रेफरेंस, कोई भी आपका, आपको उसके लिए कोई भी फ़ायदा आपको नहीं मिलने वाला, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ OMS candidate जो है उनको CUET का फ़ायदा मिलने वाला है, बिकॉज उनके लिए ही प्रेफरेंस ऑर्डर रखा गया। महाराष्ट्र कैंडिडेट्स के लिए only and only CET score को ही देखा जाएगा, जो कि महाराष्ट्र कैंडिडेट्स हैं उनके लिए सिर्फ और सिर्फ CET score का ही प्रेफरेंस यहाँ पे रखा गया है, ठीक है। ओनली CET score जो है उसका प्रेफरेंस आपको दिया जा रहा है फॉर महाराष्ट्र कैंडिडेट्स। तो आप लोग प्लीज़ आपका फॉर्म अनलॉक मत करना अगर आप महाराष्ट्र स्टूडेंट हैं तो उसकी वजह से आपका, अगर आप CUET score इसके अंदर डाल भी देंगे तो आपको कोई भी यहाँ पे फ़ायदा नहीं होगा। लेकिन अगर आप आउट ऑफ महाराष्ट्र कैंडिडेट हैं तो CUET marks आप प्लीज़ एंटर करिए। अगर आपने एंटर नहीं किया, भले ही कितना भी लो हो, प्लीज़ एंटर करिए उसको, because you will get in preference about it. Okay, clear है ये चीज़? Okay, I hope so this is getting very clear कि यहाँ पे ये बात क्लियर हो रही है कि अगर आपके पास में आपको CUET में भले ही लो स्कोर मिला हो तो भी आप उसको एंटर ज़रूर ज़रूर करिए, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो चुकी है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। इसके बाद में है कि should I upload best of five marks. अब बहुत सारे लोगों का, बहुत सारे लोग यहाँ पे ये कह रहे हैं कि सर जैसे कि अगर हम देखें तो कुछ लोगों का जो परसेंटाइल स्कोर है इनटू दी जो अभी Provisional Merit List हमारे पास में आई है, into the Provisional Merit List अगर हम देखें तो बहुत सारे लोगों का CET का जो परसेंटाइल है वो एग्जैक्टली सेम है एंड उनका मेरिट लिस्ट चेंज इसलिए हो रहा है बिकॉज बेस्ट ऑफ फाइव जो उनका एसएससी का स्कोर था उसके बेसिस पे। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो देखिए यहाँ पे अगर हम देखें तो ये जो हमको स्कोर दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ये स्कोर और ये स्कोर एग्जैक्टली सेम स्कोर है, कोई भी चेंजेस नहीं है। लेकिन यहाँ पे मेरिट लिस्ट में चेंजेस हमको नंबर में चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि मेरिट लिस्ट में इसलिए चेंजेस हमको देखने हैं बिकॉज उसका जो एसएससी का स्कोर है वो कम ज़्यादा है। तो बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि सर अगर हमारा एसएससी का स्कोर, जैसे अगर हम बेस्ट ऑफ फाइव कर दें ओके, कुछ लोग कहना कि अगर हम हमारे एसएससी का स्कोर बेस्ट ऑफ 5 कर दें तो मे बी हमारा रैंकिंग और सुधर जाएगा, लेकिन आपको वो नहीं करना है। देखिए आपका जो आपका जो रिजल्ट है, ठीक है, आपका जो भी रिजल्ट है, रिजल्ट पे जो भी मार्क्स प्रिंटेड है वही मार्क्स CET सेल को चाहिए। अगर आप उसमें ऑल्टरेशन करेंगे खुद के मन से, आप बेस्ट ऑफ 5 वगैरह लगा, बिकॉज देखिए एसएससी जो स्टेट बोर्ड है, महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड का जो एग्जाम होता है उसके अंदर ऑलरेडी बेस्ट ऑफ 5 के कंसिडरेशन में ही वो स्कोर आता है। लेकिन एज कंपेयर टू अगर मैं देखूँ सीबीएसई देखूँ, आईसीएसई देखूँ, तो इनका बेस्ट ऑफ 5 कंसिडरेशन नहीं होता है। तो वहाँ पर जो भी स्कोर आपके आपके मार्कशीट पे प्रिंटेड है, अगर फॉर एग्जांपल 600 टोटल आपका मार्क्स है और आपका 524 समथिंग ऐसा प्रिंटेड, तो वही मार्क्स को आपको रखना है। आप अपने मन से प्लीज़ कन्वर्जन सर्टिफिकेट में कोई भी चेंजेस मत रख करिए, बिकॉज अगर आप करेंगे तो आपका जो आपका जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट कर दिया जाए। बहुत सारे स्टूडेंट्स का ऑलरेडी हुआ है क्योंकि उन्होंने उनका जो मार्क्स उनके मार्कशीट में दिखाई दे रहा है, जो उनका रिजल्ट में दिखाई दे रहा है, that is out of 600, but उन्होंने बेस्ट ऑफ 5 कंसिडरेशन। तो अपने मन से प्लीज़ मत करिए, जो भी आपके मार्कशीट में प्रिंटेड है वही मार्क्स को कन्वर्जन सर्टिफिकेट में, या फिर आप जब एंटर भी कर रहे हैं मार्क्स को तो प्लीज़ प्लीज़ वही मार्क्स को एंटर किए जो भी आपके रिजल्ट में रिजल्ट में दिखाई दे रहा है, मार्कशीट में दिखाई दे रहा है। अगर 524 आउट ऑफ 600 है तो वही रखिए, प्लीज़ उसको बेस्ट ऑफ 5 मत करिए। Okay, please do not do that, because आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है उसकी वजह से। सो, उसकी वजह, उसके लिए लाइक आप यहाँ पे 2-4 नंबर आगे पीछे होने के लिए आप उतनी मेहनत करेंगे, लेकिन फॉर्म रिजेक्ट हो जाए, आप डायरेक्टली कैप राउंड से बाहर हो जाएंगे। तो इस बात को आप प्लीज़ समझिए। Okay, please do not upload best of 5 marks अगर आपके मार्कशीट पे प्रिंटेड नहीं है। महाराष्ट्र कैंडिडेट्स जो हैं, जिनका महारा-, जो महाराष्ट्र बोर्ड से एसएससी एग्जाम, जिन्होंने 10th का एग्जाम दिया है, वो बेस्ट ऑफ 5 को डालेंगे बिकॉज उनका मार्कशीट पे ही बेस्ट ऑफ 5 प्रिंटेड है। तो दैट इज द रीजन कि वो बेस्ट ऑफ 5 को ही उसके अंदर डालेंगे। ओके, बिकॉज उनके मार्कशीट पे ही वही प्रिंटेड है, तो वो जो भी मार्कशीट पे प्रिंटेड है वही मार्क्स को प्लीज़ इंक्लूड करिए। ओके, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे include marks that is printed on your marksheet. ठीक है, तो ये मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, please do not make any change out of it. Okay, okay, next आगे बढ़ते हैं। Will you get admission और नॉट। अब यहाँ पे सबसे बड़ा जो सवाल खड़ा हो रहा है ना वो ये है कि क्या सर हमको admission मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो ये सबसे बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है बिकॉज बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि कॉलेजेस का मतलब कि कोई, अ, मु-, महाराष्ट्र के या फिर मुंबई कॉलेजेस जो हैं वो कह रहे हैं कि ओनली CET मार्क्स को प्रेफरेंस देंगे। जी नहीं, ऐसा कोई भी स्टेटमेंट ऑफिशियली कोई भी कॉलेज ने नहीं दिया है। Okay, there is none of the colleges who have given such an statement.
सभी कॉलेजेस ने ये स्टेटमेंट दिया हुआ है कि they will follow the guidelines provided by the CET, they are going by the CET norms. तो अगर CET नॉर्म्स के थ्रू जाते हैं तो CET नॉर्म्स में CUET मार्क्स का भी एक तरीके से कंसिडरेशन है फॉर द OMS कैंडिडेट्स। तो ये कंफ्यूजन तो पहली बात तो आप लोग अपने दिमाग से निकाल दीजिए, ठीक है, कि CUET को प्रेफरेंस नहीं मिलेगा। अब उसके बाद में जो बात आ रही है, सबसे बड़ी जो दूसरी बात आ रही है कि क्या हमको admission मिलेगा कि नहीं मिलेगा। बिकॉज अगर हम देखें Provisional Merit List, अगर हम देखें तो Provisional Merit List में 835 स्टूडेंट्स आर अबाव एंड उनका सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे CUET प्रेफरेंस है। इसकी वजह से भले उनको CUET में लो, लोअर मार्क्स मिला है, ओके, बट उनको यहाँ पे okay as considering to the, uh, CUET, CET में बहुत अच्छा मार्क्स मिला है, लेकिन फिर भी उनको लोअर प्रेफरेंस पे डाल दिया गया। अब एक बात यहाँ पे पहले हम थोड़ी अच्छी तरीके से समझते हैं, स्टैटिस्टिक्स को हम एनालाइज करते हैं, ठीक है। तो ये बात कही जा रही है कि 400 500 के नीचे तो admission ही नहीं मिलेगा आउट ऑफ जो महाराष्ट्र कैंडिडेट्स हैं। महाराष्ट्र में अगर आप मुंबई वगैरह में आप admission लेना चाहते हैं तो आपको admission नहीं। तो यहाँ पे मेरी एक एनालिसिस है, okay, that I have analyse this one thing. तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करना चाहूँगा कि हमारे पास में कॉलेजेस कितने पार्टिसिपेट कर रहे हैं। If I look at to the participation of the colleges, तो हमारे पास में जो डेटा अभी फिलहाल में हमारे पास में एक जो डेटा आ रहा है दैट सेज कि BBA के के लिए हमारे पास में 305 कॉलेजेस हैं and something around 22,000 seats available है। BBM के बारे में अगर मैं बात करूं, ओके, BBM के बारे में, तो BBM के लिए 25 कॉलेजेस, इसके लिए कॉलेजेस कम हैं जो कि CET में पार्टिसिपेट कर रहे हैं एंड समथिंग अराउंड 2000 सीट्स इसके लिए भी हैं अवेलेबल। BCA के बारे में अगर हम बात करें तो BCA के लिए 492 कॉलेजेस हैं, okay, there are 492 colleges participating into it which have got an capacity of 50,000 around students. BMS के लिए अगर मैं बात करूं तो BMS के लिए हमारे पास में समथिंग 248 कॉलेजेस हैं that is getting to an capacity of 25,000 candidates, ठीक है। तो टोटल इन ऑल हम अगर यहाँ पे देखें तो दैट कम्स टू अराउंड कि यहाँ पे समथिंग अराउंड की वन लाख, 1.1 लाख के आसपास में ये टोटल यहाँ पे कैंडिडेट्स का ऑक्यूपेंसी है, जहाँ पे 1000 कॉलेजेस अप्रॉक्सीमेटली आर पार्टिसिपेटिंग। अगर इसको मैं स्पेसिफिक कर दूँ तो one zero, one zero seven one colleges हैं टोटल इन ऑल, जो कि अभी तक हमारे पास में जो डेटा आया हुआ है उसके हिसाब से। इसके ऊपर पहले भी हमने एक बार वीडियो बनाया हुआ था वैसे बाय द वे, अगर आप देखना चाहो तो जाके देख सकते हैं। तो अगर मैं इसके बारे में बात करूँ तो देखो सबसे पहली चीज़ कि ये जो हमारे पास में Provisional Merit List आई है, ज़्यादातर हम कंसिडरेशन यहाँ पे OMS के बारे में बात करें, बिकॉज महाराष्ट्र स्टूडेंट्स का तो ठीक है, महाराष्ट्र स्टूडेंट्स को ऐसे तो वैसे तो मिल ही जाएगा admission, लेकिन OMS में यहाँ पे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा यहाँ पे कन्फ्यूजन बना पड़ा है कि क्या सर हमको अच्छे कॉलेज में admission मिलेगा कि नहीं मिलेगा। देखो एक चीज़ जो हमको समझने वाली बात है कि अगर यहाँ पे अगर हमारा यहाँ पे O M S candidate 835 भी हैं, 835 तक चलो ओ एम एस कैंडिडेट में CUET score को प्रेफरेंस दे दिया गया। पहली चीज़ एक आप समझिए कि ये जो हमारे पास में मेरिट लिस्ट आ रही है, इस मेरिट लिस्ट में कोई स्पेसिफिक, कोई भी स्पेसिफिक हम कहें तो अगर ओके, कोई एक स्पेसिफिक course के लिए नहीं है। ये मेरिट लिस्ट जो है ये 4 कोर्सेज के लिए है। ओके, 4 कोर्सेज टू 5 6 कोर्सेज भी हम कह सकते हैं इसको। Okay, I can also say it, it is for 6 courses because 4 courses अगर हम देखें तो इसमें BBA, BBM, BMS और BCA, उसी के साथ में 6 जो और 2 कोर्सेज ऐड हो रहे हैं that is MBA, integrated MBA, okay, उसी के साथ में इंटीग्रेटेड MCA ये भी है। तो अब ये हो सकता है, दिस कैन हैपन कि अब 835 जो ये कैंडिडेट्स हैं हमारे पास में, 835 यहाँ पे, ये जो 835 कैंडिडेट, अब 835 के 835 कैंडिडेट्स अगर आप ध्यान से समझेंगे, they are not going to take admission into one single course. वो सभी के सभी कैंडिडेट्स BMS में ही नहीं जा रहे हैं, it is getting split. Okay, और अगर हम यहाँ पे बेस्ट मैथमेटिक्स भी यूज़ करें तो बेस्ट मैथमेटिक्स अगर मैं यहाँ पे यूज़ करूँ then also I can say that, then also I can say that कि इसको, इसको एटलीस्ट 4 से डिवाइड कर दो तो 200 कैंडिडेट्स हैं। चलो मैं मानता हूँ कि जो कि CUET में अपर प्रेफरेंस पे हैं बैठे हुए आपसे, ओके, CUET score लेके वो अपर प्रेफरेंस बैठ, जैसे अगर समझो कि किसी अभी ये जो नेक्स्ट पर्सन है यहाँ पे जो 836 पे है, ओके, 836 पे साक्षी बंसल, बंसाली, अब इनको मिला है 100 परसेंटाइल इन द CET। अब समझो कि इनको BMS चाहिए, ठीक है, BMS चाहिए, तो BMS अगर इनको चाहिए तो डेफिनेटली उसके आगे हम बोलेंगे कि हाँ ठीक है 200 पीपल कैंडिडेट्स हो सकते हैं जिनको भी बी-, जिनको साथ में BMS चाहिए, तो 200 candidates can be there, but you are getting an preference. तो ऐसा नहीं हो रहा। और ये भी चीज़ समझो कि सारे के सारे 200 जो कैंडिडेट्स हैं ये एक ही कॉलेज में भी अप्लाई नहीं करने वाले हैं। Okay, they are all not going to apply for Mithibai only, वो सभी सभी एनएम में ही नहीं जाने वाले, वो सभी सभी जय हिंद में ही नहीं जाने वाले, they are going to be, वहाँ पे भी एक सेग्रीगेशन होगा। तो अगर उस चीज़ को हम समझें तो there are only 200 candidates, just 200 to 250 candidate जो कि आपके आगे हैं, एंड उसके बाद में आपको प्रेफरेंस मिल रहा है। Every college is having around 10 to 15% of the seats available and reserve for the outside Maharashtra candidates as well. तो डेफिनेटली अब अगर हम कॉलेजेस में भी समझे, अगर 305 कॉलेजेस BBA की, अच्छा चलो इसको भी मैं हटा दूँ तो मैं जनरल फिगर को मैं मल्टीप्लाई कर दूँ, even if I multiply this by an factor of 10 that comes around 10,000। Okay, so 10,000 seats, 10 to 15,000 seats, okay, because कुछ कॉलेजेस में क्या होता है ना, the reservation is for 15%, okay, कि 15% तक सीट्स अवेलेबल होती है, बट कभी-कभी कोई कोई कॉलेजेस होते हैं उसमें कोई अलग क्राइटेरिया लगता है तो वो रिड्यूस हो जाते हैं, इसलिए मैं यहाँ पे एवरेजिंग ले रहा हूँ। ओके, आप बोलेंगे sir 15% seats out of Maharashtra candidate के लिए, यस है, बट कुछ कुछ कॉलेजेस में कभी-कभी हमने जो पास CET उसमें देखा है कि कहीं ना कहीं कुछ क्राइटेरिया लग के वो कम हो जाती है थोड़ी, तो मैं एक एवरेजिंग ले रहा हूँ यहाँ पे कि 10,000 ओके, 10,000 सीट्स हैं अभी भी, मतलब आपके आउट ऑफ महाराष्ट्र कैंडिडेट्स के लिए अवेलेबल सीट्स हैं। और अगर हम यहाँ पे इस Provisional Merit List को देखें एंड टोटल इन ऑल अगर हम यहाँ पे एक बार देखें, okay, let's have to look at to the total number of the provisional list के अंदर, तो ये देखो अब यहाँ पे अगर हम देखें तो ये कितना आ रहा है, 41,000 आ रहा है नंबर यहाँ पे, राइट है, ये 41,000 आ रहा है। अब बोलो सर 41,000 कैंडिडेट्स हैं, लेकिन इसके अंदर, इसके अंदर जो ये जो हमारे पास मेरिट लिस्ट आई हुई है ना, ये जो out all India merit list, इसके अंदर वो भी कैंडिडेट्स हैं जिनका महाराष्ट्र में मेरिट लिस्ट आया हुआ है, ओके, इनटू दिस लिस्ट, मतलब कि जो महाराष्ट्र CET सेल का जो लिस्ट है इसके अंदर भी, इसके अंदर जो स्टूडेंट्स हैं वो स्टूडेंट्स ऑल इंडिया कैंडिडेचर में भी हैं, तो इसकी वजह से ये लिस्ट बढ़ रही है। तो अगर हम बात करें, अब फाइनली मैं बोलूं तो डरने की इतनी ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं है जितना कि यहाँ पे माहौल बनाया जा रहा है। I hope so this is getting very clear. जितना माहौल बनाया जा रहा है उतना ज़्यादा डरने की आपको ज़रूरत नहीं है। Okay, just remain calm, okay, remain calm. And हम आपको यहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं that is one of the most genuine kind of information. Okay, हम कोई भी यहाँ पे डराने की बात नहीं करें, सिंपल एनालिसिस है ये, सिंपल एनालिसिस एंड डेटा के ऊपर हम यहाँ पे इंटरप्रेट कर रहे हैं जो भी हमारे सामने आ रहा है। So definitely still there is a good chance कि बाहर के जो आउट ऑफ महाराष्ट्र कैंडिडेट्स हैं उनको admission डेफिनेटली मिलेगा। So please be calm, okay, थोड़ा काम रहिए आप लोग, okay, don't worry at all. हाँ, एक चीज़ मैं ये ज़रूर कहूँगा यहाँ पे कि अगर सभी के सभी कैंडिडेट्स बोल दें कि सर मुझे मीठीबाई में ही चाहिए, तो that won't be possible because उनके पास भी लिमिटेशन है। ओके, पर कोर्सेज उनके पास भी लिमिटेशन है सीट्स का। Yes, but definitely I can guarantee you, you can get into one of the top colleges जो कैंडिडेट्स का मार्क्स अच्छा आया है। तो CET का अगर आपका स्कोर अच्छा आया है, CET में अगर आपका स्कोर अच्छा आया है और आप आउट ऑफ महाराष्ट्र कैंडिडेट हैं, तो you will not be neglected at all. Okay, आपको बिल्कुल पूरी तरीके से नेग्लेक्ट नहीं किया जाएगा। Still you have got good chance to get into one of the good colleges of Maharashtra, okay, Maharashtra as well as Mumbai. So don't worry at all, that's all I can say for you now. अच्छा, एक अपडेट और है आप सभी कैंडिडेट्स के लिए जो मैं बताना चाहूँगा, वो ये है कि अगर आप ध्यान से देखेंगे महाराष्ट्र कैंडिडेट स्पेसिफिकली कि इसके अंदर एक यहाँ पे एक चीज़ लिखी हुई है, if you have submitted a wrong document, okay, please read this line very carefully. If you have submitted a wrong document and it has been verified, your admission will be cancelled. You can edit, you can edit and upload the documents in the grievance period.
तो इन केस वो कैंडिडेट्स जिन्होंने कोई रॉन्ग डॉक्यूमेंट अपलोड किया था और इन केस वो वेरीफाई भी हो गया है, तो मैं यही कहूँगा please don't keep that wrong document, उसको चेंज कर दो, बिकॉज यहाँ पे क्लियरली लिखा गया अगर वो वेरीफाई हो भी गया है तो आपका admission के टाइम पे अगर वो मैच नहीं करेगा वो डॉक्यूमेंट आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट से, तो आपको फिर वहाँ पे आपका admission कैंसिल कर दिया जाएगा and you will be directly shifted to an general open category, या फिर आपको निकाल भी दिया जा सक निकाला भी जा सकता है कैप राउंड प्रोसेस से। So please don't keep a wrong document uploaded, okay. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, ग्रीवेंस पीरियड मिला हुआ है, please go ahead and definitely change the document, okay. अगर रॉन्ग डॉक्यूमेंट अपलोड करके आपने ट्रिक करने की कोशिश की है तो वहाँ पे क्लियरली मेंशन है ये बात, ठीक है। I hope so this is getting very clear to you, everything is been clear over here. तो इसके बाद में अगर कोई भी और डाउट हो तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। देखो हम डेफिनेटली वर्कआउट कर रहे हैं आपके सभी क्वेरीज को आंसर करने के लिए, बट वी मैं यही चीज़ बता सकता हूँ कि there are more than two thousand to three thousand plus question जो कि हमारे पास में ऑन इंस्टाग्राम अवेलेबल है, मतलब क्वेश्चंस आ रहे हैं, and due to limited people जो कि उसको आंसर कर सके करेक्टली, जिसमें से uh, मैं सबसे ज़्यादा क्वेरीज को आंसर करता हूँ प्राइमरीली, तो उसकी वजह से हम सारे क्वेरीज को आंसर नहीं, but we are definitely analysing through every query और उसको आंसर करने की हम डेफिनेटली कोशिश कर रहे हैं। आपको ऐसा लगता होगा कि शायद से सर बस बोलते हैं कि कमेंट कर देना, ये कर देना, आंसर तो करते हैं, but definitely we do analyse your queries, do analyse आपके क्वेश्चंस को एंड उसके ऊपर आंसर या तो हम ब्रॉडकास्ट मीडियम के थ्रू, दैट इज़ कि यूट्यूब वगैरह पर लाने की कोशिश करते हैं, या तो डायरेक्टली हम आपको आंसर करते हैं, but definitely we try to help you out truly and completely. So इसके लिए चैनल सब्सक्राइब करके रखना, व्हाट्सएप और टेलीग्राम को भी ज्वाइन करके रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care and good bye.